हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम है आप सभी का एक नए वीडियो में। तो यदि आप इस बार पॉलीटेक्निक के सेमेस्टर एग्जाम में बैठने वाले हैं तो आज से ये वीडियो आप सभी बच्चों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। और यदि आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लेते हैं तो यकीन मानिए आपके कुछ नंबर सेमेस्टर एग्ज़ाम में ज़रूर बढ़ने वाले हैं। तो हर एक चीज़ यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कि कॉपी को कैसे लिखनी है, कौन सा तरीका अपनाना है, कौन सी ट्रिक्स अपनानी है कि आप अपनी कॉपी को बेहतर बना सकें दूसरे स्टूडेंट्स की अपेक्षा और एग्जामिनर के हाथों आप अच्छे नंबर यहाँ पर गेन कर सकें। हर एक चीज़, हर एक टिप्स आपको यहाँ पर दी जाएगी और यदि आप इन तरीकों को फॉलो कर लेते हैं तो यकीन मानिए आपके कुछ नंबर सेमेस्टर एग्ज़ाम में अतिरिक्त ज़रूर बढ़ेंगे। और यहाँ पर खासकर फर्स्ट ईयर के बच्चे यहाँ पर ध्यान दें कि उनको कॉपी कैसे भरनी होती है, क्योंकि जो फर्स्ट ईयर का बच्चा है उसको नहीं पता होता है कि जो आपके कॉपी दी जाती है वो कैसे भरनी है। हर एक चीज़ को यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम इसी पर बात करते हैं कि आपको अपनी कॉपी वगैरह कैसे भरनी है। बाकी उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि आपको अपनी जो है कॉपी वगैरह कैसे लिखनी है दूसरे बच्चों की अपेक्षा। तो चलिए इसको यहाँ पर थोड़ा सा जूम कर लेते हैं और आपके सामने ये जो कॉपी है ये Bteup की द्वारा चेक की गई ऑफिशियल कॉपी है और जिसने भी लिखा है अच्छा ही लिखा है। हर एक चीज़ यहाँ पर आपको बताऊंगा कि आप इससे भी बेहतर कैसे लिख सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं कि आपको ये कॉपी कैसे भरनी होती है, खासकर फर्स्ट ईयर के बच्चे। तो यहाँ पर कुछ इसी पर, इसी फॉर्मेट में आपको जो है सेमेस्टर एग्ज़ाम में कॉपी मिलेगी। सबसे पहले यहाँ पर आपका लिखा है पाठ्यक्रम का नाम, यानी कि आप कौन सी ब्रांच में पढ़ते हैं उसके बारे में लिखना है। तो जैसे कि ये, ये स्टूडेंट्स था, ये मैकेनिकल ऑटो ब्रांच का था तो इसने लिखा मैकेनिकल ऑटो। यदि आप सिविल के हैं तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं सिविल इंजीनियरिंग। उसके बाद यदि आप इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और भी अलग-अलग डिपार्टमेंट्स से हैं, अलग-अलग ब्रांचेस हैं, तो अपने अपने अनुसार आप यहाँ पर अपनी ब्रांच का नाम लिखेंगे। उसके बाद कक्षा यानी कि क्लास में आपको क्या लिखना है, यहाँ पर आप कौन से सेमेस्टर में हैं। यदि आप इस बार फर्स्ट सेमेस्टर में हैं, थर्ड सेमेस्टर में हैं या फिफ्थ सेमेस्टर में हैं तो वही चीज़ आपको यहाँ पर भरनी है। उसके बाद यहाँ पर आपको टिक करना होता है कि आप फर्स्ट ईयर में हैं, सेकंड ईयर में हैं या फाइनल ईयर में हैं, नीचे वाले ऑप्शन में। यदि आप फाइनल ईयर में हैं तो अंतिम वर्ष पर टिक करेंगे और इस बार अब यदि आपका पाँचवा सेमेस्टर है तो यहाँ पर पंचम सेमेस्टर पर टिक कर देंगे। उसके बाद यदि आप सेकंड ईयर में है तो यहाँ पर द्वितीय में यहाँ पर टिक करेंगे और ऊपर जो है यहाँ पर भी आप द्वितीय में टिक कर देंगे। उसके बाद यदि आप फर्स्ट ईयर में हैं तो यहाँ पर प्रथम में टिक करेंगे छोटा सा और यहाँ पर भी आप प्रथम में यहाँ पर टिक कर देंगे। सबसे इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पर रोल नंबर फिल होने में आती है और ख़ासकर फर्स्ट ईयर के बच्चे ज़रूर ध्यान दें, क्योंकि यदि आप हाई स्कूल बाद या इंटर बाद आए हैं तो वहाँ पर रोल नंबर भरने का यूपी बोर्ड में तरीका अलग होता है, यहाँ bteup में रोल नंबर भरने का तरीका अलग होता है। समझ लीजिए, गलती मत करिएगा किसी भी प्रकार की, जिससे आपकी जो कॉपी है वो अच्छी दिखे और किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम ना हो उसको चेक करने में। तो सबसे पहले यहाँ पर अनुक्रमांक है, तो अनुक्रमांक में यहाँ पर अंकों में लिखना होता है। मान लीजिए कि आपका रोल नंबर कुछ यहाँ पर इस प्रकार का है, मान लीजिए कि आपका रोल नंबर रोल नंबर है दो लाख अड़तीस हज़ार चार सौ छप्पन आपका रोल नंबर है। तो अंकों में यहाँ पर आपके खाने कटे होते उसी में भरना है। यहाँ पर दो, यहाँ पर तीन, यहाँ पे आठ, यहाँ पे चार, यहाँ पे पाँच, यहाँ पे छः, कुछ इस प्रकार आपको रोल नंबर भरना होता है। सबसे इम्पोर्टेंट बात आती है शब्दों में रोल नंबर भरने की, क्योंकि जब आप हाई स्कूल में होते हैं या इंटर में होते हैं तो वहाँ पर इसको जो है, जैसे मान लीजिए ये लिखा है दो लाख अड़तीस हज़ार चार सौ छप्पन, तो बच्चा वहाँ पर क्या करता है, लिखता है दो लाख अड़तीस हज़ार चार सौ छप्पन। यहाँ पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं लिखना है, आपको जैसे शब्दों में लिखना है। तो इस वाले स्लॉट में आपको जैसे दो लिखा है तो केवल दो लिखिएगा, लाख वाख मत करिएगा। उसके बाद यहाँ पर तीन लिखा है तो इस खाने में आप तीन भर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपका और खाना है तो यहाँ पर आप आठ भर देंगे, चार भर देंगे शब्दों में, फिर पाँच लिख देंगे, फिर छः लिख देंगे। कुछ इस प्रकार लिखना होता है, ना कि आप शब्दों में लिख दें दो लाख अड़तीस हज़ार चार सौ छप्पन, ऐसे नहीं लिखना होता है। हर एक अक्षर का यहाँ पर शब्दों में उसका नाम लिखना होता है। तो आई थिंक इतना आपको क्लियर हो गया होगा। उसके बाद यहाँ पर विषय की बात करें कि कौन सा सब्जेक्ट का पेपर है वो भरना होता है। उसके बाद यहाँ पर प्रश्न पत्र क्रमांक जो आपको पेपर मिलेगा उस पर कुछ अंक लिखे होंगे, उसी को आपको भरना होता है। उसके बाद यहाँ पर आपका डेट वगैरह भरी जाती है कि कौन सी डेट है और यहाँ पर आपका कमरा नंबर क्या है उसके बारे में आपको भरना होता है। और यहाँ पर आपके कक्ष निरीक्षक के जो का जो है सिग्नेचर होता है वो ही करेंगे, आपको यहाँ पर नहीं भरना होता है। उसके बाद नीचे ये कुछ आपका फॉर्मेट दिख रहा है, तो इससे आपका कोई भी मतलब नहीं है, इसको आपको टच भी नहीं करना है। इसको जब आपका एग्जामिनर जो आपकी कॉपी चेक करता है तो जब आपको नंबर देता है तो वो यहाँ पर उसको भरना होता है, आपको इससे कोई भी मतलब नहीं है। अब आपको बताते हैं कि आपको कॉपी कैसे लिखनी है। तो सबसे पहले जो आपको कॉपी मिलेगी कुछ इसी प्रकार की होगी और यहाँ पर कुछ छोटे-छोटे होल कटे होंगे। तो आपको क्या करना है कि देखिए कुछ बच्चे क्या करते हैं, सबसे पहले वो समझ लीजिए कि ये आपकी पूरी कॉपी है, तो उसमें क्या करते हैं कुछ आ, यहाँ तक की लाइन खींच दी उन्होंने और यहाँ भी खींच दी, एक ऊपर से लाइन खींच देते हैं और यहाँ से। अब यहाँ पे बचता है छोटा सा स्पेस, छोटा सा स्पेस में मान लीजिए 25 से 30 वर्ड लिखे, पन्ना भर गया और आगे चल दिए। तो यहाँ पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं चलने वाला है। कॉपी भरने से आपको यहाँ पर बिल्कुल भी मतलब नहीं है। हाँ, थोड़ी सी कॉपी आपकी भरी जाती है, लेकिन उसका जो है भरने का तरीका सही होना चाहिए, उचित होना चाहिए। तो आपको कैसे कॉपी में मार्जिन वगैरह करनी है समझ लीजिए। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर कॉपी मिलेगी, उसी में मैंने आपको पहले बताया कि यहाँ पर थोड़ा सा होल कटे होते हैं क्योंकि यहाँ ये कॉपियाँ वगैरह सिली होती हैं।
तो यहाँ पर होल कटे होते हैं, जहाँ से होल ख़त्म हो तो वहाँ से आप कुछ इस प्रकार मार्जिन कर देंगे। ज़्यादा यहाँ से यहाँ तक स्पेस नहीं लेंगे, थोड़ा सा ही स्पेस लेंगे जैसा कि इस बच्चे ने लिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, साइड से थोड़ा सा स्पेस लेना है, एक लाइन भी खींच सकते हैं, दो लाइन भी आप खींच सकते हैं। और ये इस साइड वाले में आपको किसी भी प्रकार की लाइन नहीं खींचनी है और ना ही आपको जो है नीचे लाइन खींचनी है। जिस प्रकार से इस कॉपी में लाइनिंग खींची गई है उसी प्रकार से आप लाइन खींचेंगे। मान लीजिए आप पहला क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं तो यहाँ पर लिखें प्रश्न उत्तर नंबर एक। अब एक का कौन सा नंबर है, आ बा सा कौन सा लिख रहे हैं, तो उसको भी आप साइड में लिख सकते हैं। अब सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर समझ लीजिए, वो कहते हैं ना कि first impression is last impression. तो आपको यदि पहले क्वेश्चन का आंसर पता है तो उसको आप बेहतरीन तरीके से लिखें। मान लीजिए आपको पहले का आ का आंसर नहीं आता है तो आप बा करें सा करें, यानी कि जो आप पहला क्वेश्चन का आंसर लिखें वो अच्छा लिखें, क्योंकि हर चीज़ में कहते हैं कि फर्स्ट इम्प्रेशन लास्ट इम्प्रेशन होती है। और पहला उत्तर जो भी लिखें अच्छे से लिखें और हर एक चीज़ को स्पष्ट बताएं। और जो इम्पोर्टेंट पॉइंट हो आप उसको नोट डाल के लिख सकते हैं या आप उसको हाईलाइट कर सकते हैं। अब हाईलाइट करने के लिए हाईलाइटर तो लेके जाएंगे नहीं, उसमें क्या करेंगे, उसमें अंडरलाइन कर सकते हैं या आप उस अक्षर को गाढ़े तरीके से कुछ मोटा करके लिख सकते हैं, जिससे एग्जामिनर पढ़ेगा कि इस को इस आंसर में ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको पढ़ा एग्जामिनर आपको नंबर देगा, चला जाएगा। और एग्जामिनर के पास इतना टाइम नहीं होता है भैया कि वो आपकी पूरी कॉपी एक एक अक्षर में पढ़े, उसको इम्पोर्टेंट टर्म लिखने देखना होता है। यदि आपने लिखा है, एग्जामिनर ने पढ़ लिया तो उसको उसको लगेगा हाँ बच्चे ने पढ़ाई की है और अच्छी तैयारी है, वो आपको नंबर देके चला जाता है, ठीक है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि फर्स्ट ईयर में जो बच्चा आता है, क्योंकि जो आप आ, ये इंटर और हाई स्कूल का पेपर देते हैं तो वहाँ पर जो कॉपी दी जाती है वो लाइनिंग वाली होती है, लेकिन जब यहाँ पर आप पेपर देंगे तो बिना लाइन के कॉपी मिलती है। तो आप प्रैक्टिस किसी सादे पेज पर कर लीजिएगा लिख लिख, क्योंकि जब फर्स्ट ईयर में बच्चा आता है, इवन हमारे में भी ऐसा होता कि था कि जब हम भी पेपर देते थे तो हमने लिखना स्टार्ट किया यहाँ से और लिखते लिखते यहाँ आ जाते थे। तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, सारी चीज़ें आप मेंटेन कर लीजिए जो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ। हाँ लिखिए, एक स्ट्रेट लाइन में लिखिए, थोड़ा दूर दूर लिखिए, अक्षर आपका साफ साफ दिखना चाहिए, ठीक है। और अक्षर में थोड़ी थोड़ी दूरी होनी चाहिए जिससे एग्जामिनर पढ़े, हर एक चीज़ वहाँ पर समझ में जाए और कॉपी में काट पीट बिल्कुल भी लीपा पोती नहीं होनी चाहिए, इसका भी विशेष ध्यान रखिएगा। उसी प्रकार यहाँ पर भी आपको यहाँ पर देखिए कॉपी जिसने भी लिखी अच्छे लिखी है, हेडिंग कैसे लिखनी, जैसे इन्होंने क्या किया है कि इन्होंने थोड़ा सा एक चीज़ नहीं किया कि जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको हाईलाइट नहीं किया। तो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट हो भैया उसको हाईलाइट करिएगा, क्योंकि एग्जामिनर के पास यार इतना टाइम नहीं होता कि वो आपका एक एक अक्षर पढ़े। वो देखेगा इंपॉर्टेंट टर्म है तो ठीक है, वो पूरा नंबर दे के निकल जाएगा। और आप हेडिंग डालें तो जहाँ पर आप क्या करें कि हेडिंग में पूरी लाइन रखा करें, ठीक है, और उसको थोड़ा बोल्ड कर दिया करें, यानी थोड़ा मोटा सा उसमें लिख दिया करें। तो आई थिंक आपको ये टिप्स ज़रूर पसंद आई होगी। यदि आप इस टिप्स को फॉलो करते हैं स्टूडेंट्स तो यकीन मानिए आप चार से पाँच नंबर या आप एग्जामिनर के हाथों से भी समझ सकते हैं, छीन सकते हैं, क्योंकि यदि आपकी कॉपी अच्छी लिखी होगी, उसका जो है लिखने का तरीका अच्छा होगा, तो आप चार से पाँच नंबर जो है आप अतिरिक्त यहाँ पर अपने सेमेस्टर एग्जाम में पा सकते हैं। आई होप आज की इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी सेमेस्टर एग्जाम के लिए और सभी सेमेस्टर एग्जाम के लिए, सभी स्टूडेंट्स के लिए बेस्ट ऑफ लक। पेपर अच्छे से दीजिए बिना किसी प्रेशर के साथ, और आपका जो पेपर है वो बढ़िया जाने वाला है और पेपर की खोपड़ी में आप छेद ज़रूर करके आएंगे। तो फिलहाल आज के इस वीडियो में यहीं तक। वीडियो अच्छा लगा हो तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने सभी दोस्तों तक वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें। तो फिलहाल आज के इस वीडियो में यहीं तक, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया। Thanks for watching.